भाई साहब, जब कार सेवकों पर मुलायम सिंह सरकार ने गोलियाँ चलवाई थी, उस घटना को अब कैसे देखते हैं?
देखिए, वो एक दुर्भाग्यपूर्ण घटना थी और हिंदू समाज पर कलंक के तरीके से था कि एक देश के हिंदू मुख्यमंत्री ने ही हिंदुओं के इस आंदोलन में कार सेवकों के पर गोलियाँ चलवाई थी। उस विषय को हम लोग जब देखते हैं तो आँखें नम हो जाती हैं और याद करते हैं तो आँखें नम होती हैं। वो परिवार जो शहीद हो गए, उन सब के लिए विनम्र श्रद्धांजलि देते हुए हम लोग चाहते हैं कि मंदिर का निर्माण जल्द से जल्द हो, जिसके लिए उन्होंने अपने प्राण दिए, वो काम अब पूरा होना चाहिए।
जी 1990 के दशक में जब राम मंदिर आंदोलन अपने चरम पर था, कार सेवकों पर गोली चली, उस घटना को देखते हुए आज अब कैसे देखते हैं?
देखिए, उस समय के तत्कालीन सरकार ने जिस प्रकार का बर्बरता कार सेवकों पर 1990 में अयोध्या के अंदर किया था, जिसमें सैकड़ों लोगों की मृत्यु हुई, हत्या हुई एक तरह से, और उनके डेड बॉडीज़ को ट्रकों में लाद के सरयू में फेंक दिया गया, वह तो प्रभु श्री राम के भक्तों के लिए उससे ज़्यादा काला दिवस कोई हो ही नहीं सकता है। जिस प्रकार से वोट बैंक की राजनीति के लिए मुलायम सिंह यादव ने बर्बरता की थी वहाँ पे, आज तो उससे आप कोई तुलना नहीं कर सकते। आज तो ईश्वर की कृपा है कि प्रदेश में और केंद्र में राम भक्तों की सरकार है। 25 तारीख को अयोध्या में धर्म संसद का आयोजन संतों ने किया है और जो भी राम भक्त हैं, चाहे किसी भी संगठन के हैं, वह वहाँ पहुँच रहे हैं। सबकी ये इच्छा है कि अयोध्या में भव्य श्री राम का मंदिर बने। इसलिए सबको यह विश्वास था कि 29 अक्टूबर से जो सर्वोच्च न्यायालय में डे बाय डे की हियरिंग शुरू होगी तो उसमें शीघ्र फैसला आएगा, लेकिन सर्वोच्च न्यायालय का सर्वोच्च न्यायालय का फैसला भी ऐसा आया जो कांग्रेस चाहती थी। तो इस प्रकार से इस देश के जो करोड़ों राम भक्त हैं, उनके मन में जो एक भावना आई कि हमारे साथ न्याय नहीं हो रहा है, उसकी अभिव्यक्ति के लिए अयोध्या में और देश के अन्य तीन चार जगहों पर जो है धर्म संसद का आयोजन संतों ने किया है और सभी राम भक्त वहाँ पर पहुँच रहे हैं।